हे गाईज वेलकम टू गवर्मेंट जोब्स ग्यान योटूब चैनल गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CRPF Admit Card 2030 की लेटेस्ट अफडेट के बारे में जिहां दोस्तों सेंटर लीजर पुलिस पोस ने Constable, Tradesman और Technical के 9212 खाली पदों को भनने के लिए Admit Card जारी कर दिया है कैसे कब और कहां से आप अपना Admit Card डाउनलोड कर सकते हो इसकी पूरी जानकारे हम आपको Step by Step इस वीडियो में देंगे बस आपको इस वीडियो को Skip के बिना सुरू से लेकर End तक देखना है उसके बाद वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेर कर दें चैनल पर नई हो तो इसे सब्सक्राइब कर ले तो गाइस बिना कोई वक्त गमाए चलिए सुरू करते हैं आपको इस वीडियो के डिस्किप्शन बॉक्स में हमारी वेबसाइट ind-sherkari.in के इस पेज का लिंक मिल जाएगा यहाँ पर आपको इस एड्मिट कार्ड के रिगारिंग पूरी डिटेल परवाइड गरा दी गई है सेंटर लिजर पुलिस और सी आर पिएफ constable technical tradesman का exam conduct करने जा रहा है total number of vacancies यहाँ पर constable किन post के लिए 9212 थी जिनको भणने के लिए यहाँ पर exam conduct होगा selection procedure के अगर बात करें तो यहाँ पर आपका online exam होगा CBT जिहाँ दोस्तों यहाँ पर CBT का exam होने जा रहा है इस exam में आपका physical standard test होगा फिर physical efficiency test उतके बाद rate test फिर document verification और फिर medical examination के आधार पर आपके selection का यहाँ पर decision लिया जाएगा तो यहाँ पर CBT का जो exam होने जा रहा है इसके लिए admit card जारी हो चुके हैं कैसे आप अपने admit card डाउनलोड कर सकते हो पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में step by step देंगे बस आपको end तक इस वीडियो में बने रहना है date के अगर बात करें तो online form scan rate से 27 मार्च 2023 से 2 माई 2023 के बीच में 9212 खाली पदों को भणने के लिए accept के गए थे exam यहाँ पर आपका CBT exam 1 से 13 जुलाई 2023 के बीच में conduct होने जा रहा है admit card आपके 20 जून 2023 से available हो जाएंगे उसके बाद आप 1 से 13 जुलाई 2023 के बीच में अपने admit card लेकर exam में participate कर सकते हो आपको इस page को नीचे scroll down करना है important link section में आकर CRPF 9212 कॉंस्टेबल admit card आपको इस link पर किलिक करना है उसके बाद आपके सामने यहाँ पर CRPF का यह official portal खुल जाएगा या फिर आप directly अपने internet browser की address बार पर rect.crpf.gov.in टाइप करके यहाँ पर Centralizer Police Force की इस official website पर आ सकते हो यहाँ पर आपको तोप पर ही यहाँ दोस्तों इस section में आपको आपका CRPF Constable 9212 खाली post के लिए admit card का link 20 June 2030 को active कर दिया जाएगा उस link पर किलिक करके आप अपना admit card डाउनलोड कर सकते हो जैसे ही आप CRPF Constable 9212 post के admit card के link पर किलिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह से interface खुलेगा यहाँ पर आकर आपको login option पर किलिक करना है उसके बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह से pop-up खुल जाएगा यहाँ पर आपको अपनी user id password एंटर करना है वो user id जो आपको form फिल करते समय प्रोवाइड कराई गई थी और फिर आपको यहाँ पर यह captia code फिल करके login बटन पर किलिक करके अपने dashboard में login कर लेना है और वहाँ से अपना admit card डाउनलोड कर लेना है और अगर आप अपना user id password भूल चुके हो तो यहाँ पर आपको forgot user id slash password का option दिया गया है इस link पर किलिक करके आप अपना user id और password गैट कर सकती हो तो अपने dashboard में जाने के बाद login करके अपने dashboard में जाने के बाद आपको अपने admit card का एक hard copy printout ले लेना है आपका admit card कुछ इस तरह से सोगा इसमें आपको आपका roll number नाम आपके father का नाम आपके exam की timing, reporting time सब details आपको provide करा दी जाएगी कब से कब सक आपका exam होगा किन-किन चीजों को आप exam में carry कर सकते हो किन चीजों को आप exam में carry नहीं कर सकते हो पूरी detail आपको आपके admit card में provide करा दी जाएगी admit card के साथ साथ आपको अपना एक photo valid पहचान पत्र भी साथ ले कर जाना होगा जैसे कि कोई आधार card, pen card या फिर driving license इन दो documents के साथ आपको exam center पे participate करना है तो दोस्तो ऐसे आप अपना CRPF है CRPF Constable Technical Tradesman का admit card डाउनलोड कर सकते हो आज की इस वीडियो में बस इतना ही I hope ए वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इसे like और share करें चैनल पर नई हो तो इसे subscribe कर लें Thanks for watching